मोबाइल फ़ोन की battery आपकी कितनी चलती? क्या आप एक दिन उससे निकाल सकते हो, दो दिन उससे निकाल सकते हो? क्योंकि एक जमाना ऐसा था जब मोबाइल फ़ोन के अंदर तीन हज़ार एमएएच की battery भी बहुत लगती थी। फिर चार हज़ार एमएएच battery का जमाना वो हमें ज़्यादा लगती थी। और फिर कहते थे, यार, पाँच हज़ार एमएएच की battery हो तो मज़ा आ जाए। हम दिन भर क्या दो दिन भी फ़ोन यहाँ पे चला सकते हैं। और यही एक ट्रेंड मार्केट में चलता रहा। लेकिन पता हूँ क्या, हर बार लोग की कंप्लेंट रहती है, मोबाइल फ़ोन की battery यार यहाँ पे जल्दी खत्म हो जाती। अब सच बात तो यह है कि मोबाइल फ़ोन के अंदर एडवांसमेंट हुए हैं, लेकिन जहाँ एडवांसमेंट नहीं हुआ वो battery है। और इसके साथ ही मोबाइल फ़ोन का प्रोसेसर, कैमरास ये सब भी पावरफुल हुए हैं, इसीलिए battery की कैपेसिटी को इंक्रीज किया गया। लेकिन इससे भी बड़ी चीज़ पता क्या हुई है? वो हुई है कि लोगों का मोबाइल फ़ोन का कंजम्पशन यहाँ पे बढ़ गया। आखिर आप जो लोग हैं वो कितनी देर एक मोबाइल फ़ोन को अपने हाथ में लेते हैं? दिन भर तो आप लेते ही रहेंगे, कितना आप उसे लॉक अनलॉक करेंगे, इसके साथ ही कितनी बार अपने नोटिफिकेशंस को चेक करेंगे, मैसेजेस को चेक करेंगे, अलग अलग सोशल मीडिया ऐप्स को ब्राउज करेंगे। और जो कंजम्पशन रहता है वो इतना ज़्यादा हाई हो गया है कि लोगों को 5000 हज़ार की battery भी यहाँ पे कम लगने लगी है। अब 5000 हज़ार की battery भी कम होती नहीं, कुछ साल पुराने जो फोन थे वो 5000 हज़ार की battery के साथ तो लोग उसमें खुश रहते थे, लेकिन जितना कंजम्पशन आप ज़्यादा करेंगे तो battery तो यहाँ पे जाएगी जाएगी। और ये बात है ना, जितनी भी फोन कंपनीज उनको पता है, इसलिए उन्होंने भी कुछ ज़्यादा इनोवेशन यहाँ पे करने की कोशिश करी है। ये मैं नहीं कहूँगा कि बिल्कुल भी नहीं किया। सबसे पहले तो मोबाइल फ़ोन को पतला बनाने की कोशिश करी उन्होंने, और उसके साथ ही उन्होंने यहाँ पे बड़ी से बड़ी battery को फिट करने की कोशिश करी। अब ये एक सरप्राइजिंग चीज है जहाँ पे लोगों को डाउट आ जाता है कि एक 5000 हज़ार की battery और फोन आपका 180 ग्राम के भी नीचे जा रहा है। ये चीज यहाँ पे अचीव करी। इवन सैमसंग जैसी कंपनी ने तो 7000 थाउज़ेंड battery वाले फोन्स को भी निकाला था, जो कि सरप्राइजिंग चीज था। और सैमसंग ने तो बहुत सारे ऐसे फोन्स को भी निकाला जिसमें 6000 थाउज़ेंड battery थी। वो सब इसलिए निकाले गए थे क्योंकि रिक्वायरमेंट थी। और सरप्राइजिंग चीज है कि एटलीस्ट उन्होंने आर करके फोन को पतला और हल्का भी बना दिया, तो वो एक अच्छा काम था। और वैसा ही जो काम रहता है ना, बाकी जितनी कंपनीज है वो कर रही है। और मैं आपको बता सकता हूँ, जैसे पांच हज़ार एमएएच वाली battery का सीन आज के समय में कॉमन हो गया ना, एक साल आप वेट कर लीजिए, ये पांच हज़ार है ना, सीधे छह हज़ार एमएएच battery पे आ जाएगा। लेकिन इसके साथ एक और इंटरेस्टिंग चीज आती है battery से रिलेटेड, वो है charging का। आज से तकरीबन दो साल की बात कर ले, 2022 की स्टार्टिंग में, वहां पे 100 वॉट प्लस charging का कॉन्सेप्ट यहाँ पे आया था, जहां पे हर एक कंपनी अपने ज्यादा fast charging फोन्स को यहाँ पे इंप्लीमेंट कर रही थी। कोई कंपनी अपना 100 वॉट निकाल रही थी, किसी ने 120 वॉट निकाला। फिर एक टाइम आया जहां पे आपको 200 वॉट की charging के सॉल्यूशंस भी देखने को मिले। लेकिन आज के समय में देखा जाए तो charging speed के अंदर 100 वॉट 120 वॉट पर हर कोई लिमिट होकर रह गया। 150 वॉट, 200 वॉट, 240 वॉट की बात यहाँ कोई करता नहीं है। अब इसके बारे में एक बात बता सकता हूँ आप लोगों को कि जो 150-200 वॉट की charging है वो प्रैक्टिकली पॉसिबल है, और कुछ ऐसे फोन्स यहाँ पे मार्केट में भी आए थे। लेकिन जितनी भी कंपनीज है ये ज्यादा हाई वोल्टेज की charging को अब अवॉइड कर रही है, क्योंकि अब लंबे टाइम के बाद धीरे धीरे पता लगना शुरू हो चुका है कि यहाँ पर मोबाइल फ़ोन के अंदर कितनी जल्दी फ़ोन charge हो सकता है और जो मोबाइल फ़ोन की जो charging रहेगी, यहाँ पे कितना इंपैक्ट करेगी आपकी battery को लॉन्ग टर्म के अंदर। यानी कि अगर आप fast charging को कंटिन्यूसली यूज़ करेंगे तो battery डिग्रेडेशन होगा और काफ़ी सारे लोगों ने ये चीज़ यहाँ पे नोटिस करी है। और हाँ इसी वजह से 200 वोट की charging के सॉल्यूशंस को थोड़ा अवॉइड किया जा रहा है, क्योंकि लॉन्ग टर्म में उसका बैटरी हेल्थ के ऊपर नेगेटिव इंपैक्ट बढ़ सकता है। कंपनीज़ ने कितने भी क्लेम्स करे हो सेफ्टी को लेके, बैटरी हेल्थ को लेके, लेकिन कहीं ना कहीं चीज़ें यहाँ पर हुई है affect specially in battery health case के अंदर। और इसीलिए जो बैटरी हेल्थ है वो मोबाइल फ़ोन के अंदर एक इंपॉर्टेंट फैक्टर बना हुआ है, जिस कारण से जो लोग है वो यूज़ नहीं कर पाते। इसलिए ज़्यादातर फ़ोन आज के समय में 100 से लेकर 120 वोट तक लिमिट हो गए ये एक डार्क ट्रुथ है यहाँ पे। और मैं एक बात कहता हूँ अक्सर fast charging फोन्स के बारे में कि fast charging phones और ऑल्सो फास्ट डिस्चार्जिंग फ़ोन, इसलिए जो कंपनीज़ है वो यहाँ पे ज़्यादा कोशिश नहीं कर रही है। और अगली एक इंपॉर्टेंट बात है कि battery chemistry को लेकर यहाँ पे सबसे बड़ा सवाल है कि मोबाइल फ़ोन के अंदर एडवांसमेंट हम इसके प्रोसेसर, डिस्प्लेस के अंदर हमने देखा है, P W M dimming, L T P O panel, cameras के मेगापिक्सल, हाई स्कोर के बारे में बात करते हैं, हाई परफॉर्मेंस के बारे में बात करते हैं। लेकिन क्या smartphone की battery के अंदर कोई बड़ा मेजर इनोवेशन आया? हालाँकि कुछ माइनर चेंजेस हुए हैं, लेकिन कोई मेजर इनोवेशन नहीं हुआ। आज भी हम वैसी ही बैटरी मोबाइल फोन्स में ऑब्जर्व करते हैं जैसी आज से कुछ साल पहले थी। कुछ इनोवेशन वगैरह लाके यहाँ कुछ चीजें चेंज करके उसको पतला स्लिम वगैरह बनाया गया, लेकिन जो बेसिक प्रिंसिपल है वो आज भी सेम है। जबकि बात करें फ्यूचरिस्टिक battery टेक्नोलॉजीज की, जैसे सॉलिड स्टेट की, जिसके अंदर electrolyte होगा वो लिक्विड की जगह सॉलिड होगा। ऐसे ही बात करें ग्राफीन बेस्ड batteries की, या फिर मैं बात कर सकता हूँ यहाँ पे सोडियम batteries की, या फिर सिलिकॉन batteries के बारे में। ऐसे काफी सारे कॉन्सेप्ट यहाँ पर है, लेकिन अभी भी वो प्रूफ ऑफ कॉन्सेप्ट फ़ेज़ के अंदर ही है, जहां पे उसका मास प्रोडक्शन होना काफी ज्यादा जरूरी है। और अगली चीज आती है सेफ्टी को लेके, क्योंकि battery एक ऐसा क्रिटिकल कंपोनेंट है मोबाइल फोन के अंदर जो उसको सेफ होना बहुत ज्यादा जरूरी है, वरना अगला नोट सेवन जैसा सीन दोबारा से हो सकता है। लेकिन battery को सुरक्षित रूप से रखना ये एक इंपॉर्टेंट वाला फैक्टर है। इस वजह से जो इनोवेशन होता है वो धीरे धीरे हो रहा है, और इनोवेशन जो हो रहा है वो धीरे धीरे स्लो हो रहा है। और कंपनीज जितनी चाहे मार्केटिंग यहाँ पे ज्यादा से ज्यादा कर ले मोबाइल फोन की battery या बैटरी बैकअप को रिलेटेड, लेकिन चीजों में इतना ज्यादा बड़ा बदलाव नहीं आया। इसके कंपैरिजन में जो बदलाव मैं देख रहा हूँ battery technology के अंदर, वो इलेक्ट्रिक व्हीकल्स के अंदर हो रहा है, क्योंकि वहां पे battery की टेक्नोलॉजीज और वहां पे जो काम हो रहा है वो नेक्स्ट लेवल पे हो रहा है, ताकि अलग अलग ऑल्टरनेटिव तैयार किए जाए। तो डेफिनेटली कोई भी अगर इनोवेशन होगा वो ईवी साइड में होगा, वहां से वो इनोवेशन उठ के आपके मोबाइल फोन के अंदर आएगा। ये एक मेजर चीज हो गई यहाँ पे आने वाले समय में। तो अब देखने वाली बात रहेगी कि आने वाले समय में मोबाइल फोन के अंदर batteries का फ्यूचर क्या होता है और कौन सी कैसी कंपनी रहती है जो लिटरली एक बड़ा एक इनोवेशन यहाँ पे लेकर आती है। क्योंकि मोबाइल phone batteries के बारे में ना बहुत ज्यादा बात की जाती थी, लेकिन एकदम से चीजें शांत ज्यादा हो गई है यहाँ पे। लेकिन सच बताऊं, जो सीरियस इनोवेशन यहाँ पे रिक्वायरमेंट है ना, वो यहाँ पे एक मोबाइल phone batteries के लिए। और मेरी नजर में यही एक चीज है कि काफी सारी कंपनीज को आज के समय में fast charging के गिमिक से या एआई वाले गिमिक से ज्यादा ना यहाँ पे सीरियसली काम करने की जरूरत है। बाकी आप लोग जो अपना ओपिनियन है नीचे comment में जरूर बताइए। पसंद आए वीडियो तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए चैनल को अगर अभी तक नहीं किया है तो। Thank you बने रहने के लिए। मैं आपसे मिलता हूँ नेक्स्ट वन के अंदर। Good bye.